नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस नए और फ्रेश वीडियो में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको एक ऐसे आयुर्वेदिक पौधे के बारे में बताऊंगा, एक ऐसे आयुर्वेदिक पत्ते के बारे में बताऊंगा जिसके इस्तेमाल से आप पथरी की समस्या से निजात पा सकते हैं, चाहे वो पथरी गुर्दे की हो या फिर पित्त की। दोस्तों, पहले के ज़माने में इतनी दवाइयाँ अवेलेबल नहीं थी, जिसके अभाव में लोग कुछ ऐसे आयुर्वेदिक पत्तों का, कुछ ऐसे आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करते थे जिससे कि उनकी पथरी काफ़ी तेज़ी से ख़त्म हो जाती थी। दोस्तों, आप सभी जानते हैं आजकल की दवाएं कितने ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट डालती हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक ऐसे आयुर्वेदिक पत्ते के बारे में बताऊंगा जिसका दोस्तों अगर आप हमारे बताए अनुसार इस्तेमाल कर लेते हैं तो फ्रेंड्स आपकी पथरी की समस्या मात्र सात से आठ दिनों में ख़त्म हो जाएगी, आपकी पथरी मूत्र मार्ग के द्वारा बाहर निकल जाएगी। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें और दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल में आए हुए घंटी को ज़रूर दबा दें, जिससे कि दोस्तों मेरे आने वाली वीडियो की जानकारी आप सभी को जल्द से जल्द मिल जाया करेंगी। दोस्तों, आप जो ये पत्ते देख रहे हैं इसका नाम है पत्थर चट्टा। दोस्तों, ये आपको भारत में बहुत ही आसानी से हर समय मिल जाता है। दोस्तों, इसके पौधे कुछ इस प्रकार से होते हैं। दोस्तों, पत्थर चट्टा औषधीय गुणों से भरपूर है, जिसके इस्तेमाल से आप अपनी किडनी और पेट से संबंधित बीमारियों से निजात पा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे बताए अनुसार इसका इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपके गुर्दे की पथरी को मात्र चार से पाँच दिनों में बहुत ही आसानी से ख़त्म कर सकता है, गला सकता है। तो फ्रेंड्स, आपको इसका कैसे इस्तेमाल करना है चलिए वो जान लेते हैं। दोस्तों, आपको इसके एक पत्ते को लेना है और फ्रेंड्स इस पत्ते को आपको हल्की मिश्री के साथ, थोड़ी सी मात्रा में मिश्री के साथ चबा करके खा लेना है। दोस्तों, आपको इसका दिन में एक बार इस्तेमाल करना है। दोस्तों, आप इसका लगातार सप्ताह भर इस्तेमाल करें। इसके बाद दोस्तों आप पाएंगे कि आपकी पथरी की समस्या खत्म हो चुकी है, आपके पेट में जो भी दर्द की समस्या है वो खत्म हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ अच्छे जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friends.